नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी होगी और पढ़ने में आपका मन भी लग रहा होगा, क्योंकि आपको नए नए तरीकों से पढ़ाया जा रहा है। आपको ऑनलाइन क्लास उपलब्ध कराए जा रहे हैं, यूट्यूब पर भी आपके सारे क्लास हैं और worksheet की पढ़ाई भी आपको अच्छी लग रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है Class 6 के हिंदी की Worksheet नंबर 14। बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने कृष्णा सोबती द्वारा लिखा हुआ संस्मरण बचपन का प्रथम भाग पढ़ा, जिसमें हमने लेखिका के बचपन में पहनने वाली पोशाकों के बारे में पढ़ा। और चलिए अब जानते हैं कि लेखिका अपने बचपन में और क्या-क्या करती थी। तो यहाँ है कि बचपन में हमें मोजे खुद धोने पड़ते थे। अब यह बचपन का एक काम था जो कि लेखिका को खुद से स्वयं से करना होता था, जैसे कि मोजा धोना। वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे, मतलब कि मोजा सख्त मना था, इसकी सख्त मनाही थी कि मोजे खुद ही साफ करने हैं, वह नौकर या नौकरानी को धोने के लिए नहीं देने हैं। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लग, लगाते, मतलब कि पूरे सप्ताह तो क्लास चलता, स्कूल होता, लेकिन इतवार की सुबह जब हमें स्कूल नहीं जाना होता तो सबसे पहला काम हमारा यही होता, अपने अपने मोजे साफ करना। धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते और अपने अपने जूते भी फिर हम लोग पॉलिश करते। हालांकि हम लोग भी आज भी अपने जूते पॉलिश करते हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि कौन-कौन अपने जूते पॉलिश करते हैं। आप खुद से करते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि मैं अपने जूते स्वयं पॉलिश करता हूँ या मैं भी। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती। और सबसे पहले उसमें क्या होता था कि पॉलिश लगाया जाता था। पॉलिश लगाने के बाद उस पर फिर ब्रश दोबारा जब हम लोग ब्रश लगाते तो पॉलिश चमकने लगती और जूते भी बहुत साफ दिखते। सरवर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। और लेखिका कहती हैं कि आज भी मुझे जब बड़ी हो गई हैं तो उन्हें बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। हालांकि अब नई किस्म के शू आ चुके हैं जिनको कि पॉलिश नहीं भी करना पड़ता है और आरामदायक भी है। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह हैं। पहले चमड़े के जूते आते थे और वो काफ़ी कठोर होते थे। मुझे भी याद है कि जब हम लोग चमड़े के जूते नए नए पहनते थे तो पैर के पिछले भाग में और आगे अंगूठे वगैरह पर छाले पड़ जाते थे। हमें नए जूते मिलते उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता, क्योंकि वो जूते कठोर होते थे और पैर में रगड़ खाकर छाले पड़ जाते थे। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई जरूर रखते, क्योंकि छाले पड़ेंगे इसलिए पैरों में मोजे के अंदर रुई लगा लेंगे। जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर, हाँ जब भी हम जूता लगाते तो मोजे के अंदर रुई जरूर रखते ताकि वो थोड़ा मुलायम हो जाए और छाले नहीं पड़े।
हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फर्क हो चुका है। अब आज के बच्चों के जो जूते मिलते हैं उसमें छाले नहीं पड़ते हैं, क्योंकि पीछे से वो कमल कोमल होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। हर शनिचर को, शनिचर मतलब शनिवार को हमें ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। ऑलिव ऑयल मतलब अरंडी का तेल, उसको पीना पड़ता था। यह एक मुश्किल काम था, कहा जाता था कि उसको पीने से कोई बीमारी नहीं होगी। शनिचर को सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती थी, मतलब घर में ऑलिव ऑयल की बोतल खुलने लगती थी और उसका गंध आने लगता था। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशान पड़े रहते थे, मतलब कि पाँच एम एल दस एम एल का जो निशान पड़ा रहता है तो उस निशान वाले शीशे के गिलास होते, उन्हें देखते ही मितली होने लगती। मितली होने का मतलब होता है उल्टी आने जैसा मन करना, उबकाई आना, तो मितली होने लगती। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम न पीते वह शनिचरी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था। और बात सही है कि अगर नहीं भी पीते, हम लोगों ने तो नहीं ही पिया तो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं बिगड़ा है, लेकिन फिर भी घर का नियम था तो था, उसको पीना था। सेहत ठीक ही रहती। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यहाँ तक कि बचपन की दिलचस्पियाँ भी बदल गई हैं। तो इस तरह से बचपन में पहले क्या दिलचस्पी होती थी, पहले गुल्ली डंडा खेलने का, कंचे की गोलियां खेलने का, बगीचों में झूले झेल झूलने की दिलचस्पी होती थी, गन्ने के खेतों में जाकर गन्ने चूसते थे। लेकिन आज का बचपन कुछ बदल गया। आज के बचपन में मोबाइल पर गेम आ गया, पबजी आ गया, और भी ना जाने कितने वाटर पार्क में घूमना आ गया। बहुत सारी एक्टिविटियां हैं जो कि पहले के बचपन की अपेक्षा अब के बचपन में बदल गई हैं, वो पहले जैसी नहीं हैं। तो बच्चों अब है यहाँ कुछ नए शब्द, और नए शब्द हैं शनिचर। शनिचर का मतलब शनिवार होता है, सैटरडे होता है, और मितली, मितली का मतलब उल्टी होता है, वोमिटिंग। और कैस्टर ऑयल, इसको अरंडी के तेल को कैस्टर ऑयल बोलते हैं। यहाँ कुछ प्रश्न भी है, जैसे कि ये सारे प्रश्न हैं। देखिए, लेखिका इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी, जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर से क्या तात्पर्य है। उसका प्रश्न तीन है कि ऑलिव ऑयल पीना लेखिका को कैसा लगता था, बताइए। और प्रश्न चार है कि लेखिका के समय में छालों का इलाज कब शुरू होता था। प्रश्न पाँच है, लंबी सैर पर निकलने से पहले लेखिका अपने पास क्या रखती थी। और एक गतिविधि है कि आप इतवार की सुबह क्या क्या काम करते हो, सूची बनाइए। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर करते हैं। प्रश्न एक है कि लेखिका इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी, तो इसका उत्तर है कि लेखिका इतवार की सुबह अपने मोजे धोती थी और अपने जूतों पर पॉलिश करती थी।
नेक्स्ट है प्रश्न दो कि जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर से क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर है कि पहले जूते कुछ कठोर होते थे, पहनने के बाद छाले पड़ जाते थे, तो उन छालों से बचने के लिए मोजे के अंदर रुई लगाना पड़ता था। इसका तात्पर्य यही है कि जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर, मतलब कि जब भी कोई नया जूता लगा तो मोजे के अंदर रुई रखना जरूरी हो जाता था। और नेक्स्ट प्रश्न तीन है कि ऑलिव ऑयल पीना लेखिका को कैसा लगता था, बताइए। तो इसका उत्तर है ऑलिव ऑयल पीना लेखिका को मुश्किल काम लगता था क्योंकि इसकी गंध से उन्हें मितली आने लगती थी। नेक्स्ट है प्रश्न चार कि लेखिका के समय में छालों का इलाज कब शुरू होता था? तो इसका उत्तर है लेखिका के समय में नए जूते पहनने के बाद जब छाले पड़ते थे तब छालों का इलाज शुरू होता था। प्रश्न पाँच है कि लंबी सैर पर निकलने से पहले लेखिका अपने पास क्या रखती थी? तो इसका उत्तर ग है रुई। और फिर प्रश्न गतिविधि है कि आप इतवार की सुबह क्या-क्या काम करते हो, सूची बनाइए। तो इसका उत्तर है इतवार की सुबह हम अपने घर के सामने की सफाई करते हैं, अपने टेबल की सफाई करते हैं और जिस पर, जिस पर हम किताबें रखते हैं उसकी सफाई करते हैं और फिर अपने जूतों पर पॉलिश भी करते हैं। तो बच्चों मैंने आपको बताया है कि आज भी जो लोग अपने जूतों पर पॉलिश करते हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे कि मैं भी करता हूं, क्योंकि यह अपना काम है, खुद से करना चाहिए। तो कौन-कौन करते हैं यह बात ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ आपकी Worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.